पूरे देश के साथ साथ मध्य प्रदेश के रीवा में भी धूमधाम के साथ स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। वर्षों से चली आ रही परंपरा के अनुसार रीवा के एस एफ ग्राउंड में विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम, कलेक्टर प्रतिभा पाल, एसपी विवेक सिंह ने परेड की सलामी ली। विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने ध्वजारोहण किया। रीवा का एस एफ ग्राउंड कभी वेंकट बटालियन के नाम से जाना जाता था। आजादी के बाद सबसे पहले जिले में यहीं पर स्वतंत्रता दिवस का समारोह के आयोजन किया गया था। तब से लेकर अब तक आजाद भारत में रीवा जिले के इस स्थान पर मंत्री, विधायक और जिले के प्रमुख अधिकारी परेड की सलामी लेते हैं। आज भी इसी स्थान पर स्वतंत्रता दिवस का आयोजन धूमधाम के साथ किया जाता है। इतिहासकार असद खान बताते हैं कि जब देश आजाद हुआ था तो रीवा के पहला में पहला ध्वजारोहण रीवा के महाराजा मार्तंड सिंह जूदेव ने एस एफ ग्राउंड में किया था। एस एफ ग्राउंड उस समय वेंकट बटालियन के नाम से जाना जाता था। असद खान के अनुसार उस वक्त तकरीबन बीस हजार लोग आजादी के जश्न को देखने के लिए एस एफ ग्राउंड में आए हुए थे। फौज फाटक लाव लश्कर से रीवा का एस एफ मैदान खचाखच भरा हुआ था। मैदान में जागीरदार, इलाकेदार, रीवा महाराजा के भाई पट्टीदार और आम जनता सभी लोग इकट्ठे हुए थे। इतिहासकार असद खान ने बताया कि उस वक्त आजादी की खुशी में रीवा के लोग बेहद उत्साहित थे। उत्साहित जनता के बीच मार्तंड सिंह जूदेव ने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को एसएफ मैदान में ध्वजारोहण किया था। उस दिन पूरा रीवा जगमगा रहा था। आजादी के जश्न में दिए जलाए गए थे, मशाले जलाकर पटाखे फोड़कर खुशियां मनाई जा रही थी। बिछिया नदी के किनारे आजादी के जश्न में तोपें चलाई गई थी। इससे जुड़ा हुआ एक और किस्सा बेहद प्रचलित है। इतिहासकार असद खान बताते हैं कि स्वतंत्र भारत में आजादी की पहली तारीख 15 अगस्त के दिन बधाई देने के लिए पंडित नेहरू ने रीवा के राजा मार्तंड सिंह जूदेव को ग्रीटिंग कार्ड भेजा था, जिसमें नेहरू का यह संदेश था कि 15 अगस्त का दिन देश का राष्ट्रीय पर्व है, इसे धूमधाम के साथ मनाया जाए।
जब देश आज़ाद हुआ तो पहला ध्वजारोहण रीवा महाराजा मार्तंड सिंह जूदेव, जो उस वक्त राजा थे, उन्होंने एसएफ मैदान में किया, जो वेंकट बटालियन के नाम से जाना जाता था। बाद में वो एसएफ मैदान हुआ। हज़ारों लोग नहीं, दसों बीसों हज़ार लोग उस आज़ादी के जश्न को देखने के लिए इकट्ठा हुए थे। फौज फाटक, लाव लश्कर तमाम इकट्ठा हुए थे उस विशाल मैदान में। उसमें जागीरदार, इलाकेदार, रीवा महाराजा के भाई पट्टीदार और आम जनता सब लोग इकट्ठा हुए थे। चूँकि अंग्रेज़ों की गुलामियत से सब नाराज़ थे और सब जुल्म कहीं ना कहीं सबके ऊपर हुआ था। तो जब ये 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ध्वजारोहण किया महाराजा मार्तंड सिंह जूदेव ने, उस दिन आज़ादी का बड़ा उद्घोष हुआ रीवा राज के अंदर। तमाम जश्न मनाए गए, तमाम दिए जलाए गए थे रीवा राज के अंदर। दिए जलाकर, मशालें जलाकर उस दिन खुशियाँ मनाई गई, पटाखे फोड़े गए, तोपें चलाई गई और ऐसे मैदान में और बिछिया नदी किनारे तमाम तोपें चल रही थी उस दिन जश्न के मारे। फिर आज़ादी का एक ग्रीटिंग कार्ड पंडित नेहरू ने, उन्होंने कहा कि उनका ये एक फेस्टिवल है और आपको हमारी शुभकामनाएं हैं। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में 15 अगस्त का एक ग्रीटिंग कार्ड पंडित नेहरू ने महाराजा मार्तंड सिंह जूदेव को भेजा था।